राजधानी पटना के नगर निगम कार्यालय में आज पूरे बिहार के मेयर और डिप्टी मेयर की बैठक का आयोजन हुआ, जिसमें सभी जिले के मेयर और डिप्टी मेयर शामिल हुए। बता दें कि राज्य सरकार जो सभी शक्तियां नगर विकास विभाग के हाथों सौंप रही है, उसी के विरोध में ये बैठक की गई। बैठक के दौरान आए हुए तमाम मेयर और डिप्टी मेयर से बातचीत करने की कोशिश की गई। क्या कुछ कहा उन्होंने, आइए उनकी पूरी बातों को सुनते हैं।
मैडम, पूरे बिहार के मेयर की बैठक हो रही है, किन बिंदुओं को लेकर आप लोग आज चर्चा कर रही हैं?
पहले तो आप लोग आए हैं, आप लोगों को धन्यवाद देती हूँ। और बिहार सरकार द्वारा 31 मार्च को गजट में प्रकाशन कर बिहार नगरपालिका अधिनियम की धारा 36, 37, 38, 41, 53 और 56 एवं 435 में संशोधन कर दिया गया है तथा इनमें से कई को विलोपित कर दिया गया है।
जी। विलुप्त हटा दिया जी।
बिहार नगर निगम अधिनियम 2007 पहले से ही 74वें संविधान संशोधन के मूल भावना के अनुरूप नहीं था। अधिकांश शक्तियां सरकार के पास ही निहित थी। अभी जो संशोधन किया गया है उसके द्वारा नियुक्ति का अधिकार, कार्रवाई करने का अधिकार सारा समाप्त कर दिया गया है। अब इन सारे अधिकारों का प्रयोग राज्य सरकार के द्वारा किया जा रहा है। नगर पालिका एक स्वतंत्र संस्था है और राज्य सरकार इसके सारे अधिकारों को समाप्त कर खुद नगर पालिका चलाना चाहती है, जो काफ़ी दुखद है। नगर पालिका की स्वतंत्रता के लिए अंतिम दम तक लड़ाई लड़ती रहूँगी।
तो आपको क्या लगता है मैडम कि आपका जो अधिकार था उस अधिकार में कटौती की गई है सरकार के द्वारा?
जी,
अच्छा,
जो हम, हाँ, सब हम लोग मेयर सब मिल के
और आप लोग इसका विरोध कर रहे हैं।
मामला न्यायालय में भी गया है,
मैं भी गया नहीं गया।
मामला न्यायालय में जाएगा।
पहले भी गए थे, अभी भी आगे भी जाना पड़ेगा तो जाऊँगी।
ये भारत का संविधान,
जी।
इस संविधान जो बना हुआ है पूरे देश के ढांचा स्ट्रक्चर इसके साथ खड़ा है।
हम्म।
इससे जो बना हुआ है ये अमेंडमेंट लोकसभा के द्वारा की जाती है, उसी से आधारित ये देश की सारी संरचना है, चाहे वो कार्यपालिका हो, चाहे वो न्यायपालिका हो, चाहे वो विधायिका हो।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
इसमें जब ये 274वां संशोधन किया गया, 73 से पंचायती राज हुआ, 74 से नगर निकाय नगर पालिका,
274 या केवल 74?
केवल 74वां संशोधन।
ठीक। हम्म।
74वां संशोधन में 243 क ख प ब बनाया गया।
हम्म।
इसमें साफ लिखा हुआ है संविधान में
हम्म।
कि किसी भी राज्य
हम्म।
अपने विधानमंडल द्वारा यानी विधानसभा द्वारा ऐसा निर्णय लेगी जिससे यह स्वायत्त शासन है, इंडिपेंडेंट, इसको मजबूती प्रदान हो।
जी,
यही है संविधान। इसी पर आधारित सारा कुछ कर्तव्य 12वीं अनुसूची में दी गई। 12वीं अनुसूची में जो टैक्स पटना हो गया हो, कहीं का भी कट के जाता है, चाहे सेल टैक्स हो, चाहे इनकम टैक्स हो, चाहे रेवेन्यू टैक्स हो या निबंधन टैक्स हो, किसी भी तरह वो पैसे भारत सरकार अपने पास जो है रखती है, कुछ राज्य को देती है। और राज्य वित्त आयोग का जो पंचम वित्त खष्टम में परिवर्तित हो रहा है और 14वीं वित्त 15वीं में हम लोग का अधिकार था कि रोड नाली गली आम समस्या 18 अनुसूची जो है, 12वीं अनुसूची 18 का उसको आप करेंगे। और अब जो नया नोटिफिकेशन हुआ था लास्ट ईयर का 15वीं वित्त का, उसमें जल जीवन हरियाली स्टेट गवर्नमेंट का डाल दिया गया। तो रोड नाली और पेमेंट और अन्य विकास काम और घाट और तालाब और पार्क का शहर का सौंदर्यीकरण कैसे हो सकता है, कहाँ से होगा?
सर ये बताइए,
एक प्रश्न। दूसरा, जब विधानमंडल द्वारा कोई ऐसा काम नहीं करना है जिससे कि जो है स्थानीय निकाय कमजोर हो। अब नया अभी जो गजट हुआ सरकार के द्वारा विधानसभा से मार्च में पास करके गजट कर दी गई है, उसमें लिखा गया है कि नगर आयुक्त का पदस्थापन पहले कानून में यह था कि जब चाहे निगम बोर्ड उसको 2/3 मेजोरिटी से हटा सकते हैं, और दोबारा इन्होंने क्या किया कि एक साल के बाद हटा सकते हैं।
पास हो गया है।
और ये lockdown में क्या किए, जो ग्रास रूट पर हम लोग रोज झाड़ू बहाड़ू और सारा काम कर रहे हैं, अब उसको कि अब नगर आयुक्त के कभी नहीं हटा सकते हैं।
सफाई सफाई, हाँ।
ऐसा हो सकता है कि मेयर हटे, डिप्टी मेयर हटे, साले साल हटे, उस पर कोई कार्रवाई नहीं। और पदाधिकारी कोई ऐसा होगा जो दिल्ली से आकर बिहार में पोस्टिंग होगा और उसको बिहार का नियंत्रण नहीं रहेगा, वो अनियंत्रित पदाधिकारी होंगे और वो काम करेंगे।
जी।
मेरा नाम सुरेश कुमार है, मैं मुजफ्फरपुर महापौर हूँ और आज मुजफ्फरपुर, बेगूसराय, गया जितने भी महापौर हैं सबका आज पटना मेयर के यहाँ जो है सो आज बैठक हुई है। हम लोग 2 महीना 3 महीना बैठक करते रहते हैं। आज का बैठक महत्वपूर्ण बैठक, क्योंकि सरकार द्वारा एक गजट लाई गई है, उसमें बहुत सारा चीज़ नगर निगम के जो हम लोग स्वायत्त संस्था है, स्वायत्त संस्था जो अभी आपने पूछा भी है, स्वायत्त संस्था मतलब कि इंडिविजुअल हम लोग अपना अपना डिसीजन खुद लें, क्योंकि हम लोग सफाई बहुत सारी चीज़ें होती है जो जनता जुड़ा होता है और हम लोग सबसे नीचे पायदान के जनप्रतिनिधि हैं और सब कुछ हुई होती है, हम लोग को सही से किया करने नहीं दिया जाता, सब कुछ अधिकार धीरे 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 छीन लिया गया।
जी।
इसी का बैठक हो रहा है। रही बात ट्रांसफर पोस्टिंग, अभी आप देखिए किसी भी अधिकारी को हम लोग ट्रांसफर पोस्टिंग के बारे में कुछ नहीं कह सकते हैं, मनमाना वहाँ उनका हो रहा है। हम लोग के यहाँ भी वही घटना घट रही है कि अधिकारी बिना पूछे हुए चले जाते हैं। भाई जो किताब में लिखा हुआ, हस्तक में लिखा हुआ, उसके बियॉन्ड चले लोग, उसको क्या।
ठीक। तो ये क्या विषय है जो जिसको लेकर आप लोग यहाँ जुटे हैं, क्या चिंता है आपकी?
सबसे पहले आप लोगों को बहुत धन्यवाद देता हूँ कि आप लोग यहाँ हमारे नगर निगम पटना में आए हुए हैं और ख़ास करके हमारे जो मेयर और डिप्टी मेयर बिहार काउंसिल के चेयरमैन हैं श्रीमती सीता साहू जी, उनके प्रति भी आभार व्यक्त करता हूँ कि इस corona काल के बाद हम करीब 2-3 महीने के बाद हम लोग एक मीटिंग में मिल रहे हैं।
सीता
सबसे बड़ी समस्या है यहाँ कि हमारे साथ सौतेला व्यवहार किया जा रहा है सरकार के द्वारा जो सही नहीं है।
जी,
जैसा कि सभी जानते हैं, नगर निगम या नगर निकाय ये सेल्फ डिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन है, स्वायत्तशासी ये संस्था है और पहले से इसको जो अधिकार जो भी था कि कर्मचारी को रखना, कर्मचारी को हटाना, जो भी, वो सारे अधिकार अपने अंडर में ले रही है।
जी,
तो हमें ये समझ में नहीं आ रहा है कि नगर निगम बनाने का, नगर निगम चलाने का उद्देश्य क्या है।